नीलू, बेटा जल्दी कर, कन्याएं बस आती होंगी। हाँ माँ, हलवा बनकर तैयार है। चने तो पहले ही बना दिए थे, बस पूरी बनाने जा रही हूँ। नहीं रहने दे, पूरियां मैं उतार दूंगी, तू जाकर तैयार हो जा। तू भी तो कन्या है, सबके साथ तू भी बैठना। नहीं माँ, आप कुछ नहीं करोगी, बड़ी मुश्किल से तो तबीयत कुछ सुधरी है, फिर से रसोई में लगने की कोई जरूरत नहीं है। तुम बस कन्याओं को बिठाना, बाकी सब मैं कर लूंगी। दस साल की मासूम नीलू की इतनी समझदारी वाली बात सुनकर उसकी माँ सावित्री मुस्कुरा दी और फिर बाहर कन्याओं के बैठने का इंतजाम करने लगी। दरअसल नीलू का उसकी माँ सावित्री के सिवाय और कोई नहीं था। पिता को उसने पहले ही खो दिया था और अब उसकी माँ सावित्री की तबीयत भी कुछ ठीक नहीं रहती थी, तो इसीलिए घर संभालने की जिम्मेदारी नीलू पर ही आ गई थी। उसकी माँ सावित्री घर पर ही सिलाई का काम करती थी। कमाई इतनी कम थी कि बड़ी मुश्किल से गुजारा चल रहा था। लेकिन इस सब के बावजूद जब भी माता रानी के नवरात्रे आते तो नीलू के चेहरे की चमक ही कुछ और होती थी। सावित्री और नीलू दोनों ही माता रानी की भक्त थीं। चाहे जैसे भी इंतजाम करना पड़े, दोनों नवरात्रि के व्रत और कन्या पूजन पूरे विधि विधान से करती थीं। नीलू दीदी, थोड़ा सा हलवा और दो ना। दीदी मुझे भी, मुझे भी, मुझे भी हलवा चाहिए। अब हाँ हाँ, सबको मिलेगा, अभी लाती हूँ। वैसे तो नीलू सब कुछ बहुत अच्छा बनाती थी, लेकिन खास तौर पर माता रानी के प्रसाद का हलवा नीलू बहुत ही मन से बनाती थी। यही वजह थी कि कन्याओं का भले ही पेट भर जाए, लेकिन हलवे से मन नहीं भरता था। और सिर्फ कन्याएं ही नहीं, आस पड़ोस के लोग भी हलवे की खुशबू से खींचे चले आते थे। अरे सावित्री बहन, निपट गया सब अच्छे से? अरे निपटाना थोड़ी ही होता है, कन्या पूजन श्रद्धा से किया जाता है। हाँ, मेरा मतलब वही था, हो गया ना सब अच्छे से? हम्म, कन्याएं खूब खुश होकर गईं। अरे नीलू के हाथों का बना हलवा खाने को मिल जाए तो कौन खुश नहीं होगा। अब वैसे थोड़ा बचा है क्या? ये कहकर सावित्री की पड़ोसन माला ने अपनी कटोरी आगे कर दी, जिसे लेकर सावित्री रसोई में पहुंची और फिर, क्या हुआ माँ, क्या चाहिए? अब कुछ नहीं, वो सावित्री हलवा मांग रही है, आ, लेकिन ये तो बहुत कम बचा है, जाकर मना कर देती हूँ उसे। नहीं माँ, तुम ही तो कहती हो प्रसाद के लिए कभी किसी को मना नहीं करते। रुको, थोड़ा सा दे देते हैं, हम थोड़ा कम खा लेंगे, क्या फर्क पड़ जाएगा। वैसे भी प्रसाद तो बस चखने को मिल जाए तो बहुत होता है। इतना कहकर नीलू ने बचे हुए थोड़े से हलवे में से थोड़ा हलवा निकालकर माला की कटोरी में रख दिया। नीलू ऐसी ही थी, चाहे समय कितना ही मुश्किलों भरा क्यों ना हो, उसका विश्वास अपनी माता रानी से कभी डिगता नहीं था। ऐसे ही कई साल बीत गए और नीलू की उम्र शादी के लायक हो गई। और फिर एक दिन, अरे सावित्री बहन, सुनो जरा, नीलू के लिए बात चलाई है मैंने, मेरी रिश्तेदारी में ही है, भरा पूरा परिवार है, लड़का कमाता भी बढ़िया है। सच, लेकिन हमारी हालत तो। अरे तुम ये सब मत सोचो, मैंने नीलू की इतनी तारीफ की है वहां कि उन्हें तो बस अपनी नीलू चाहिए, बाकी दान दहेज की कोई मांग नहीं है। माला की बात सुनकर सावित्री को बड़ा सुकून मिला और फिर कुछ ही महीनों में नीलू शादी करके अपने ससुराल चली गई। ससुराल में भी नीलू ने बहुत ही जल्दी सबका दिल जीत लिया, लेकिन किस्मत का फेर अभी बाकी था। शादी को एक साल भी नहीं हुआ था कि एक दिन फैक्ट्री में काम करते हुए एक हादसा हो गया और नीलू के पति सूरज की उस हादसे में मौत हो गई और बस यहीं से शुरू हो गई नीलू की परीक्षा की घड़ी। कल मुही निकल जा मेरे घर से, पहले मेरे बेटे को खा गई, अब क्या मेरा पूरा परिवार खत्म करके मानेगी। तेरे हाथ का बना खाना तो दूर, तेरी तो शक्ल देखना भी बर्दाश्त नहीं होगा मुझसे। लेकिन माँ जी, माँ जी मैं कहाँ जाऊंगी? नीलू की सास ने उसके सवाल का कोई जवाब नहीं दिया, उल्टा उसके मुंह पर घर का दरवाजा बंद कर दिया। नीलू काफी देर अपने ससुराल की दहलीज पर बैठी रोती रही और फिर जब कई घंटों तक घर का दरवाजा नहीं खुला तो वो हार कर अपने मायके, अपनी माँ के पास वापस चली आई। <coughs> अरे नीलू, कैसी है बिटिया? सब खत्म हो गया माँ, कुछ बाकी नहीं रहा। <laughs> अरे अरे क्या हुआ, तू रो क्यों रही है? नीलू ने रोते रोते सावित्री को पूरी बात बता दी। नीलू की बात सुनकर सावित्री भी फूट फूट कर रोने लगी। भाग्य ने शायद तेरे लिए यही लिखा है मेरी बच्ची, पर तेरी माँ भी जिंदा है। तू आज से मेरे पास ही रहेगी, पहले की ही तरह मेरी लाडली बनकर, मेरी लाडली बनकर। माँ तो माँ होती है। सावित्री ने नीलू का दर्द कम करने की कोशिश की, लेकिन ये सब इतना आसान नहीं था। पूरे गांव में नीलू के विधवा होने की खबर फैल गई। सभी लोगों ने नीलू को अपशकुनी मानना शुरू कर दिया। ऐसे ही कई महीने बीत गए और फिर एक बार नवरात्रि का त्योहार आया। माला आंटी, अपनी पोती को हमारे घर भेज दो कन्या पूजन के लिए। चली जा यहाँ से, जो लड़की अपने पति को खा गई उसके घर मेरी पोती तो छोड़, माता रानी भी कभी नहीं आएंगी। जो माला नीलू के गुणगान करती नहीं थकती थी, अब तो वो भी उसे कोसने लगी थी। लेकिन नीलू ने उसकी बात का बुरा नहीं माना और ऐसा पहली बार हुआ जब नीलू कन्या पूजन नहीं कर सकी। सबको लगता था कि माता रानी नीलू और उसकी माँ सावित्री से नाराज हैं, लेकिन हुआ इसका उल्टा। पूरे गांव में ऐसा रोग फैला कि सबकी चमड़ी लाल होने लगी और उसमें फोड़े भी पड़ने लगे और पूरे गांव में बस एक सावित्री और नीलू ही थे जो बिल्कुल ठीक थे। हे माता रानी, क्या अनर्थ है, वो दोनों माँ बेटी जो कुलच्छिनी है उनको कुछ नहीं हुआ और हमें देखो ये कैसा रोग लग गया। आहा, अब हम क्या करें, कहाँ जाएं?
पूरा गांव परेशान था, महंगे इलाज से भी किसी को आराम नहीं आ रहा था। तभी एक सुबह, नीलू, नीलू मेरी बात सुन। अरे माँ उठ गई, जाओ जाकर नहा धो लो, मैं कुछ खाने को लाती हूँ। अरे वो सब छोड़, पता है रात को मेरे सपने में माता रानी खुद आई थी। उन्होंने कहा कि गांव के लोग तभी ठीक होंगे जब वो तेरे हलवे का प्रसाद खाएंगे। सच। अपनी माँ की बात सुनते ही नीलू की आंखों में खुशी के आंसू आ गए, क्योंकि वो भी गांव वालों की हालत देखकर बहुत परेशान थी। उसने झट से हलवा बनाने की तैयारी शुरू कर दी और फिर सावित्री ने सभी को अपने सपने के बारे में बताया। ठीक है सावित्री, अगर ऐसा ही है तो हम खाएंगे नीलू के हाथ का हलवा। अब ये जो हो रहा है हमारे साथ, उससे बुरा और क्या ही हो सकता है। नीलू और सावित्री ने माता रानी की पूजा कर सबसे पहले उन्हें हलवे का भोग लगाया और फिर उसी हलवे का प्रसाद पूरे गांव में बांट दिया। सभी ने उस हलवे को खाया और देखते ही देखते गांव के सभी लोग ठीक होने लगे और शाम होते होते पूरा गांव उस खतरनाक बीमारी से छूट गया। और फिर, हमें माफ कर दो नीलू, असल में माता रानी तुझसे नहीं बल्कि हमसे नाराज थी। तेरे हलवे ने तो कमाल ही कर दिया। मेरा हलवा नहीं आंटी, ये माता रानी के जादुई हलवे का कमाल है। तो सब मिलकर बोलो, जय माता दी, जय माता दी।